नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Chartmojo के नए एपिसोड में। और आज के दिन हमें एक ड्रैगन फ्लाई डोजी कैंडल स्टिक देखने मिल रही है। ये जो कैंडल स्टिक बनी है इसे हम ड्रैगन फ्लाई डोजी कहते हैं। आ, डोजी इसलिए क्योंकि open close are very same, और ड्रैगन फ्लाई इसलिए क्योंकि it looks like a dragon fly, और ये अपर पार्ट में आती है डोजी। ओके, इस तरीके से, या फिर आज की जैसे कैंडल है तो हम इसे ड्रैगन फ्लाई डोजी कहते हैं। अभी इस कैंडल का इंपॉर्टेंस ऐसा है कि आज हमें फॉलो अप बाइंग मिली गैप अप के तौर पे, ठीक है, गैप अप हुआ, मार्केट वाज एक्साइटेड, फिर थोड़ा साइडवेज गया एंड then gap fill हुआ एंड then वापस से एक रिकवर करते हुए थोड़ा मार्केट ऊपर गया। ओके, अभी इससे इस जो कैंडल बनी है इसे एज अ माइल्ड बुलिश कहते हैं, ज़्यादा कोई खास कैंडल नहीं बनी है, ठीक है, तो एज अ माइल्ड बुलिश ही कहेंगे क्योंकि एक बार बेयर्स का अटेम्प्ट हुआ था, गैप फिल करके ऊपर गया, इसलिए थोड़ा सा पॉजिटिव बायस हम फिर लेके चलेंगे। अब दोस्तों ये जो मैंने रेड कैंडल, ये सॉरी रेड लाइन जो बनाई है आप देख सकते हो, फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन, अब इसे हटा देंगे बिकॉज अब हमें दिख रहा है कि जो क्लोजिंग हुई थी प्रीवियस कैंडल की वो अच्छी ग्रीन कैंडल थी और आज एक ड्रैगन फ्लाई डोजी के हिसाब से हमें एक फॉलो अप बाइंग भी देखने मिल गई। ओके, नाउ व्हाट, अभी हम अगर नीचे से एक टच पॉइंट्स लगाते हैं सारे लोस का, सीधे मल्टीपल लो पे ये टच पॉइंट जा रहा है और इसी को ही हम क्लोन करेंगे और इसे हम ऊपर पुट करते हैं by touching all the high points, तो आपको एक ऐसी लाइन मिल जाएगी, ठीक है। अब इस हिसाब से हमें पता चलता है कि Nifty is formed, okay, Nifty has formed a falling channel, तो इसका जो स्लांट है वो ज़्यादा डीप नहीं है, ठीक है। आ, अब ये सिचुएशन में हमें दिखता है कि ऊपर के साइड रेजिस्टेंस काफ़ी सारे हैं। फॉर एग्जांपल ये जो रेजिस्टेंस लाइन बन जाएगी अभी, okay, you can see here, ठीक है, ये रेजिस्टेंस लाइन का एक बार रेजिस्टेंस लगेगा, फिर इस रेड कैंडल का आप देख सकते हो इसका हाई भी एक रेजिस्टेंस एक्ट करेगा, 19600 अनदर रेजिस्टेंस और 650। अब दोस्तों इतने सारे रेजिस्टेंस है ऊपर, तो इसके अंदर हमें ये ध्यान रखना होगा कि अब कल के टाइम, कल वाले सेशन में, ओके, खासकर इंट्राडे सेशन के अंदर कोई भी अगर हम ट्रेड देखना चाहे तो थोड़ा कॉशियस होके ले, बिकॉज फिन Nifty की एक्सपायरी होगी कल, हो सकता है थोड़ा वोलेटाइल रहे। आज के दिन डाउ क्लोज है, आज के दिन पे डाउ के फ्यूचर्स ही रहेंगे, ठीक है, डाउ में सच कोई ट्रेडिंग नहीं होगी, बट हमें अब नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे, ओके, वो 19600 के रहेंगे। अगर एक बार उन 19600 के ऊपर जाता है तो 19650 और 19700 ये दो लेवल के लिए एक बार के लिए प्ले कर सकते हैं। और नीचे के साइड अभी हम क्या करेंगे, आ, आज के कैंडल का लो, ओके, और प्रीवियस कैंडल का क्लोज ऑलमोस्ट हमें एक ही लेवल पे दिखाई देता है, ओके, दैट इज 19431।
तो एक बार के लिए अगर market 19430 ब्रीच करता है, मेरे हिसाब से एक इंट्राडे की अपॉर्चुनिटी बनेगी। ना obviously 400 as a support बन के आएगा जब भी 19430 ब्रीच होगा, बहुत ही छोटा 30 पॉइंट्स है, um, तो उसमें आर ज़्यादा अच्छा नहीं बैठेगा, बट 19430 के ब्रेक होने के बाद एक बार के लिए अटेम्प्ट हो सकता है कि market 19350 जाए। ओके, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 80 पॉइंट्स का एक बार के लिए हम मूव देख सकते हैं अगर 19430 ब्रीच होता है, जिसमें से 19400 पे एक बार के लिए अटेम्प्ट करेगा Nifty होल्ड करने के लिए। ओके, तो अपसाइड डाउनसाइड दोनों ही अब क्लियर है। Let us go to the bank Nifty chart. Bank Nifty का अगर हम चार्ट देखते हैं तो 650 के अराउंड यहाँ पे स्टेबल था। Okay, fourteen, forty four six fifty, sorry forty four six fifty का लेवल कल भी हम डिस्कस कर रहे थे, अराउंड उसी लेवल पे था, ज़्यादा अच्छा कोई ब्रीच नहीं मिला। सिमिलरली Nifty के अंदर गैप अप मिला था नाइनटीन पाँच सौ पे, उसका अगर हम गैप अप का हाई फिर ब्रीच होने का इंतजार करते तो वो हमें एंड ऑफ द सेशन देखने में, तो एज सच कोई ट्रिगर भी था नहीं Nifty के ऊपर। तो दोस्तों एक बात ध्यान रखो कि कभी भी हम जो लेवल डिस्कस करते हैं, अगर हमें गैप अप मिल जाता है वो दिन पे, ठीक है, तो गैप अप कैंडल का हाई फिर एक इंपॉर्टेंट हो जाता है लेवल, और उस कैंडल का लो एज अ इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखनी चाहिए हमें। तो Bank Nifty के अंदर अगर हम देखें तो सिमिलर लाइक Nifty, अगर हम थोड़े छोटे टाइम फ्रेम में देखेंगे तो दो पैरेलल लाइंस के बीच में ट्रेड होता हुआ दिखाई देगा Bank Nifty. ओके, इसके अंदर क्या करेंगे हम, एक बार के लिए 44,800 का वेट करेंगे, 650 के बदले 44,800 का वेट करेंगे, और 44,800 ब्रीच होने के बाद छोटे लेवल के अंदर 45 के और 45,200, ये दो लेवल के लिए अटेम्प्ट हो सकता है ऑन द लोअर साइड। जो आज का जो हैमर टाइप कैंडल आप देख रहे हो, तो एग्जैक्टली क्योंकि इसे हम हैमर का प्रॉपर्टीज बोलेंगे, इसमें है हैमर हमेशा हमें बॉटम ऑफ द ट्रेंड में देखना, बॉटम ऑफ द स्विंग में देखना चाहिए लाइक दिस, या ऊपर दिखता है तो इसे एज अ हैंगिंग मैन बोलते हैं, ठीक है। अब इसकी जो प्लेसमेंट है हैमर कैंडल की, ठीक है, वो गलत है, वो साइडवेज में है, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। फिर भी जो इंपॉर्टेंट लेवल होगा नीचे के लिए वो आज के कैंडल का लो होगा, दैट इज 44,300। ये लेवल अगर ब्रीच होता है तो एक बार 44K के लिए अटेम्प्ट बनाया जा सकता है इन Bank Nifty. अगर मैं डाउ का चार्ट देखूं एज सच तो वहां पे मूवमेंट नहीं है, ओके, साइडवेज में ही है वहाँ के फ्यूचर्स। आज देखते हैं किस हिसाब से परफॉर्म होगा। डॉलर इंडेक्स भी इज इन साइडवेज और Brent is also in making a very small candle, ठीक है। अभी कल जो हम काउंटर डिस्कस कर रहे थे आईआरसीटीसी का काउंटर डिस्कस कर रहे थे, गैप फिल होने की एक बार इसके अंदर आशा लग रही है। एक राइजिंग वेज स्ट्रक्चर मिला है जो कि थोड़ा अनकॉमन होता है बॉटम में, अधिकतर ये market ऊपर जाने के बाद मिलता है, जैसे मैंने कल के एपिसोड में बताया था। अभी दोस्तों इसके अंदर आज एक अच्छी मूव मिली और जो गैप का लेवल निकल के आता है वो नियर अबाउट 725 का लेवल आसपास आपको निकल के आएगा। तो इस लेवल का डेफिनेटली एक बार के लिए अटेम्प्ट होगा चार्ट में, तो इसमें ज़रूर आज के दिन भी हमारी जो चार्ट स्टडी थी वो राइट होते हुए दिखाई दी। ओके, और मैं आशा करता हूँ कि ये गैप भी फिल होने चाहिए जिस हिसाब से मूवमेंट लग रहा है। आई एक्स के अंदर देखें तो इसमें भी गैप फिल हो गई। कल हमने दोनों ही गैप फिल के हिसाब से दिए थे, उसमें से आईआरसीटीसी में होना बाकी है गैप फिल, बट आज अच्छी मूव देखने मिली। आई एक्स के अंदर गैप फिल हुआ है और गैप फिल के बाद उसके अंदर और स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग भी मिली है, ठीक है। तो अब इस कैंडल का हाई इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ये हाई ब्रीच होगा तो कल फिर से थोड़ा बहुत हमें मोमेंटम देखने मिल सकता है, लेकिन इसकी भी स्टडी जो थी गैप फिल के हिसाब से, इंटरडे मोमेंटम के हिसाब से, वो भी राइट गई। अब दोस्तों एक काउंटर था जो हमने डबल बॉटम पकड़ा था, वो था डालमिया भारत। आज इसके अंदर काफी अच्छी मूव बनी है, तो मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि डबल बॉटम पैटर्न जो हमने स्पॉट किया था इन सीमेंट सेक्टर, उस टाइम पे ये कैंडल बनी थी। तो इंट्राडे में उस टाइम मैंने कहा था कि ओके इश मूव थी, ठीक है, लेकिन पोजिशनल के लिए मैं बोला कि एक बार डबल बॉटम पैटर्न बना है तो अगर फॉलो अप बाइंग आएगी तो एक अच्छा रुझान मिलेगा। Next day follow up buying sideways, और फिर फाइनली इसके अगर हम डेप्थ लेते हैं तो वहाँ तक के लिए एक बार काउंटर पहुँच जाता है। इसी तरीके से डबल बॉटम एक बार आरती इंडस्ट्री के अंदर देखा था, लेट अस सी उसमें हमारे एक बार जो स्टडी है वो राइट होगी या नहीं होगी, ठीक है। अभी अगेन मेरे, मेरा ये जो दिखाने का पर्पस था डबल बॉटम के अंदर मूव आई है, हो सकता है कभी कभार आपको ऐसी ब्रेकआउट मिले और आपका इधर एसएल हिट हो जाए और कभी मूव आए, तो उसके अंदर क्या करना है, सिर्फ फर्स्ट अटेम्प्ट में हमको देखना है कि ब्रीच होता है, ठीक है, एसएल हिट होते हैं। सेकंड एक बार ट्राई देना है और एक उसके बाद उस काउंटर को नहीं देखना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं कि सर कोई कोई पैटर्न जो है हम डिस्कस करते हैं, स्टडी करते हैं, उस हिसाब से जाते नहीं हैं, तो हमको हमेशा ये ध्यान रखना है कि हमारी जो एक्यूरेसी होनी चाहिए, ठीक है, वो अगर आपकी 55% टू 65% के बीच में आएगी तो भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। इस, इस एक्यूरेसी पे भी आप अच्छे से काम कर लोगे मार्केट में। अभी आने वाले ट्रेडिंग सेशन के लिए काउंटर देखते हैं जो है बैंक ऑफ बड़ौदा का, ठीक है। इसके अंदर एक फॉलिंग चैनल का पैटर्न बना है, उसके साथ ही साथ अगर मैं यहाँ पे एक छोटी सी रेंज बनाना चाहूँ तो यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है। कल के सेशन के अंदर अगर 196.5 के ऊपर ब्रीच करता है तो डेफिनेटली इसके अंदर एक अटेम्प्ट बनेगा ऊपर जाने का, ठीक है, जिसमें 201 साइकोलॉजिकल इंट्राडे टाइप हर्डल आएगा, ठीक है। और उसके बाद हम जो ये प्रीवियस स्विंग देखते हैं, मेरे हिसाब से एक बार यहाँ तक की जरूर मूव दिखानी चाहिए, नियर अबाउट 204 205 आती है ये प्रीवियस अपसाइड की स्विंग। नेक्स्ट जो काउंटर है जो लग रहा है वो है टीसीएस का। इसके अंदर अगर आप देखते हो तो यहाँ पे हमें क्या मिला, रेजिस्टेंस मिला, रेजिस्टेंस मिला, फाइनली ब्रेकआउट। अब यही अब सपोर्ट में बदल गया तो सीओपी लेवल पे हम देख रहे हैं अच्छा सपोर्ट है। एक डिसेंडिंग ट्रायंगल का स्ट्रक्चर बना हुआ है। डिसेंडिंग ट्रायंगल एग्जैक्टली हम जो ढूंढना चाहते हैं वो ढूंढते हैं, एक ऐसा डाउन ट्रेंड में हमें डिसेंडिंग ट्रायंगल मिले। यहाँ पे क्या मिला है हमें, एक सीओपी पे डिसेंडिंग ट्रायंगल मिला है, तो एक बार के लिए इसमें भी अटेम्प्ट होगा अगर आज के कैंडल का हाई ब्रीच होता है। Let us see that exact level, एक बार मैं आपको पॉइंट करके बता दूं, यहाँ पे जो हमारे एग्जैक्ट लेवल आते हैं वो आते हैं थ्री फोर three four I think so three four yes three four three two तो आप क्या कर, आप इसमें एक बार थ्री फोर थ्री फाइव का एज अ करंट हाई का इंपॉर्टेंट ट्रिगर लेवल लगा सकते हैं। वो ब्रीच होगा तो आप देखो, आपने काफ़ी सारे अगर हमारे वीडियो देखें तो आपको इंटरडे प्ले करो तो तुरंत समझ जाना चाहिए। अगर ये ब्रीच होता है तो अगला कहाँ तक ये काउंटर जा सकता है, इसके प्रीवियस स्विंग हाई पे। तो दो प्रीवियस स्विंग हाई है तो आप ये मार्क कर लेंगे। यहाँ तक के लिए एक बार मैं इंट्राडे में डेफिनेटली अटेम्प्ट करेगा और फॉलो अप बाइंग आती है उसके बाद तो एक बार के लिए हम देख सकते हैं जो पैटर्न के टारगेट होते हैं, ठीक है। तो ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ठीक है। इन दोनों का जो डिस्टेंस होगा वो हम यहाँ पे प्लॉट करते हैं फ्रॉम दिस पॉइंट, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा होगा। कंटेंट पसंद आ रहा है तो डेफिनेटली लाइक करें और नए हैं व्यूअर्स तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करें। टिल then take care, मैं आपको अगले एपिसोड में मिलूँगा।